हेलो एवरीवन, आज हम लोग पढ़ेंगे story the little fir tree, छोटा सा देवदार का पेड़। बच्चों, देवदार का पेड़ तो आपको मालूम है कैसा होता है। आइए पढ़ते हैं story. Setti the magician was returning home when all of a sudden it began to rain. It rained heavily. Setti looked around for shelter and saw a pretty little fir tree. He ran towards it as fast as he could. तो सेट्टी नाम का एक जादूगर था। यह है सेट्टी, यह है मैजिशियन। तो सेट्टी जो जादूगर था, एक बार घर की तरफ लौट रहा था, तो रास्ते में क्या हुआ, अचानक बारिश होने लगी, तेज बारिश होने लगी। फिर शेट्टी चारों तरफ देखा, कहां पे छिपे, कैसे बचे रेन से, कैसे बचे बारिश से। तो उसको दूर कहीं एक सुंदर सा देवदार का पेड़ दिखाई दिया। वो जल्दी से दौड़ के गया, देवदार के पेड़ के पास छिप गया, बारिश से बचने के लिए उसके नीचे खड़ा हो गया। इसके बाद बारिश रुकी और शेट्टी बहुत प्रसन्न हुआ कि इस देवदार के वृक्ष की वजह से, इस देवदार के पेड़ के वजह से उसको बारिश ने भिगा नहीं पाया, वो भीगा नहीं। उसने देवदार के पेड़ को कहा, thank you, और तुम चूंकि मुझे बारिश से भिगाए हो, मेरे प्रति दयालु थे तुम, तो मैं तुम्हें कुछ इनाम दूंगा। तुम कोई भी चार विश मुझसे मांग लो, तुम्हारी जो भी इच्छा है चार, वो मुझसे मांग लो, मैं तुम्हारी इच्छा को अवश्य पूरा करूंगा। The sad fir tree had leaves like needles and no birds ever made their nest on it. तो आपको मालूम है देवदार के पेड़ों पे जो पत्तियां होती हैं वो नुकीली होती हैं, सुई की तरह। उस पे कोई भी चिड़िया अपना घोंसला नहीं बनाती है, इसलिए देवदार का पेड़ उदास था। उसने कहा, हे मैजिशियन, यदि आप मुझे कोई विश देना चाहते हैं तो आप मेरी पत्तियों को हरा कर दीजिए, मेरे पत्तियों को ग्रीन कर दीजिए, जैसे मेरे और सारे वृक्ष ट्री फ्रेंड्स के हैं। आसपास के जितने भी ट्रीज हैं उनकी पत्तियां हरी हैं, मेरी भी पत्तियों को हरी कर दीजिए। अगले दिन जब वो देवदार का वृक्ष देखता है अपनी पत्तियों को, तो पाता है कि उसकी पत्तियां तो हरी हो गईं, लेकिन तभी एक बकरी आती है और उन पत्तियों को खा जाती है।
Oh dear, said the fir tree, I wish I had gold leaves as goats do not eat gold leaves. हे मैजिशियन, आप ऐसा करो कि मेरी पत्तियों को हरी न रखो। अगर पत्तियाँ हरी होंगी तो बकरी खा जाएगी, मेरी पत्तियाँ सोने की बन जाएँ। अगर सोने की बन जाएँगी तो बकरी नहीं खा पाएगी। अगले सुबह जब देवदार वृक्ष उठा तो देखा कि उसकी पत्तियाँ सोने की हो गई हैं और वो मन मन सोचने लगा, कितना मैं खुशनसीब हूँ कि मेरी पत्तियाँ गोल्डन हो गई हैं, सोने की हो गई हैं। लेकिन तभी अचानक एक इंसान आया, एक मनुष्य आया, एक आदमी आया और उसने उन सोने की पत्तियों को चुरा लिया। तब देवदार का वृक्ष बहुत उदास हुआ और उसने कहा, हे मैजिशियन, मेरी पत्तियाँ सोने की मत रहें, क्योंकि मनुष्य से चुरा लेता है। मेरी पत्तियों को शीशे का बना दीजिए, ग्लासेस का बना दीजिए, शीशा यानी ग्लास का। अगले सुबह जब वो उठा देवदार का वृक्ष तो उसके पत्तियाँ शीशे की बन गई थीं। सूरज की रोशनी में शीशे की पत्तियाँ बहुत ही चमक रही थीं। देवदार के वृक्ष ने सोचा, मैं कितना खुशनसीब हूँ कि मेरी पत्तियाँ सूरज की रोशनी में चमक रही हैं। लेकिन रात में क्या हुआ? रात में हवा चलने लगा तेज तेज, हू हू, और जितनी भी पत्तियाँ थीं शीशे की टूट गईं। Oh dear, said the fir tree, I like my old needle-like leaves best, for goats do not eat them, no man can steal them, the wind will do them no harm. तो अंत में देवदार का वृक्ष मैजिशियन से कहा कि मेरी पत्तियाँ नुकीली ही कर दीजिए, क्योंकि मेरी पत्तियाँ जब नुकीली रहती हैं तो न तो कोई बकरी उसे चर पाएगी, न कोई इंसान उसे चुरा पाएगा और न कोई हवा उसे तोड़ पाएगी, कोई नुकसान कर पाएगी। और इतना कहकर पेड़ देवदार का सो गया। अगले सुबह जब देवदार का वृक्ष उठा तो देखा कि उसकी पत्तियाँ फिर से पुरानी जैसे हो गईं, नीडल लाइक लीव्स हो गए। और oh I never was so happy said the little fir tree. और देवदार का वृक्ष मन ही मन में कहा कि मैं कितना भाग्यशाली हूँ कि मैं अपने पुराने फार्म में आ गया। तो बच्चों, इसमें कुछ नए वर्ड्स हैं। प्रेटी, प्रेटी यानी सुंदर, नीडल्स यानी नुकीली सुई, लीव्स यानी पत्ते, गोल्ड यानी सोना, स्टोल यानी चुरा लिया। अब हम आते हैं क्वेश्चंस आंसर्स में। पहला क्वेश्चन है, the pretty little fir tree was happy with gold leaves but.
छोटा सा देवदार का वृक्ष गोल्ड लीफ के साथ, स्वर्ण पत्तियों के साथ खुश था, लेकिन क्या हुआ? ए मैन स्टोल देम, एक इंसान आया और स्टोल कर लिया, चुरा लिया। सेकंड क्वेश्चन है, the fir tree was sad, देवदार का वृक्ष उदास था, because it had needle like leaves, क्योंकि इसकी जो पत्तियाँ थीं वो नुकीली थीं, नुकीली पत्तियों के वजह से कोई चिड़िया अपना घोंसला उस पर नहीं बनाती थी। तीसरा क्वेश्चन है, C, the fir tree was not happy with the gold leaves. Fir का, देवदार का जो पेड़ है वो गोल्ड लीफ से खुश नहीं था, क्योंकि ए मैन स्टोल देम, एक इंसान ने उसे चुरा लिया था। बच्चों, आप लोगों को भी ज्यादा लालच नहीं करना चाहिए। आप जैसे हैं, भगवान ने जिस रूप में आपको बनाया है, जिस तरह का शारीरिक स्ट्रक्चर आपको दिया है, आपको उसमें खुश रहना चाहिए, क्योंकि भगवान ने कुछ समझ के सोच के ही आपको बनाया है। ईश्वर ने जिस क्रिएशन में आपको क्रिएट किया है, आप उसमें खुश रहना सीखिए।